Hello everyone, welcome to our YouTube channel. हमारा आज का सेशन compound interest से रिलेटेड है, जिस पे हम लोग डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं। अब simple interest की बात करें तो ये हमने पहले ही एक सेशन में अपलोड कर दिया था। अगर अभी तक आपने simple interest की क्लास नहीं देखी है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, साथ ही साथ उसकी लिंक क्लास के एंड में भी मिल जाएगी। CI SI ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है MCom entrance exam point of view से। दिल्ली यूनिवर्सिटी के कोर्स में तो ये था ही, अब CUET के कोर्स में भी इसको ऐड कर दिया गया है। तो ये टॉपिक हम लोग बहुत अच्छे से कवर कर लेंगे। रीज़न बीइंग अब मैथ्स के क्योंकि कुछ ही चैप्टर हैं MCom entrance exam में जिसमें SI CI थोड़ा कंपैरेटिवली ईजी होता है और बहुत ही ईजिली आप उसके क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। हमने मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट्स की भी क्लासेस अपलोड की हुई हैं, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने प्रोवाइड की है। चलो फिर जल्दी से देख लेते हैं कि compound interest का फॉर्मूला क्या होता है। Compound interest का फॉर्मूला है अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, जहां अगर हमें अमाउंट का कैलकुलेशन करना हो तो इसका फॉर्मूला है principal amount one plus R that is rate of interest divided by hundred to the power T. अब यहाँ आर बेसिकली किसको डिनोट कर रहा है बेटा? रेट ऑफ इंटरेस्ट को, मतलब जितना भी इंटरेस्ट रेट होगा उसको डिनोट कर रहा है, और टी क्या है? टाइम और पीरियड। क्लियर? पी किसको डिनोट करता है? कितना प्रिंसिपल अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया है। तो अगर हम अमाउंट कैलकुलेट कर रहे हैं तो इस अमाउंट में से प्रिंसिपल को माइनस कर देंगे तो CI आ जाएगा। अगर हम अमाउंट माइनस प्रिंसिपल कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा? Compound interest. इसको एक और तरीके से लिखते हैं कि compound interest is equal to principal one plus R divided by hundred to the power T minus principal. हमने अमाउंट की जगह क्या किया, उसका फॉर्मूला पुट कर दिया। क्लियर? और अगर हम इसमें से पी कॉमन ले लें तो ये बचेगा one plus R divided by hundred to the power T minus one. इसकी जगह क्या रखेंगे? वन। क्यों? क्योंकि हमने पी को कॉमन ले लिया। क्लियर? तो हमारे पास कैलकुलेशन आ गया compound interest का। और compound interest का देखा जाए ना तो यही एक फॉर्मूला है जनरली जो हम लोग यूज़ करते हैं। अब ये फॉर्मूला हम लोग तब यूज़ करते हैं जब क्वेश्चन में लिखा हो कंपाउंडेड एनुअली, मतलब जो साल में एक बार कंपाउंड हो रहा है। देखो एक और चीज़ हम बता दें कि SI और CI में अंतर क्या है। SI मतलब क्या होता है कि आपने जो भी प्रिंसिपल अमाउंट इन्वेस्ट किया उस पर एक साल का आपने इंटरेस्ट कैलकुलेट किया और उस इंटरेस्ट को बेसिकली हटा दिया जाता है, फिर जब अगले साल का हमें इंटरेस्ट कैलकुलेट करना होता है तो मतलब अगले साल हम लोग इंटरेस्ट किस पे कैलकुलेट करते हैं? इस प्रिंसिपल अमाउंट पे। बट compound interest मतलब इंटरेस्ट को भी एड ऑन किया जा रहा है प्रिंसिपल में और अगले साल प्रिंसिपल के साथ साथ उस इंटरेस्ट अमाउंट को भी इन्वेस्ट कर दिया जाएगा। क्लियर? तो अभी जो हमने फॉर्मूला बताया वो था कंपाउंडेड एनुअली। अब क्वेश्चन में आप लोग ने देखा है कई बार लिखा होता है कंपाउंडेड हाफ ईयरली या लिखा होता है कंपाउंडेड सेमी एनुअली या लिखा होता है कंपाउंडेड क्वार्टरली, तो क्या फॉर्मूला इसके लिए चेंज हो जाएगा? नहीं, इसके लिए फॉर्मूला चेंज नहीं होगा। अभी हमने क्या फॉर्मूला बताया था, C I is equal to principal one plus R divided by hundred to the power T minus principal, यही फॉर्मूला बताया था। फॉर्मूला सेम रहेगा, बट इसमें एक वेरिएबल ऐड होगा एन का, और एन किसको शो करता है, number of times interest is compounded per year. हर साल आप जितनी बार इंटरेस्ट को कंपाउंड कर रहे हो उसको हम क्या कहते हैं, एन। अब मेरा पॉइंट अच्छे से समझना, अगर क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि आपने कंपाउंड किया है हाफ ईयरली, मतलब साल में दो बार आप उसको कंपाउंड कर रहे हो या दो बार इंटरेस्ट दे रहे हो, तो सिंपली करना क्या है ना, अब एनुअली नहीं हो रहा है, हाफ ईयरली हो रहा है, तो रेट को टू से डिवाइड कर दोगे और टाइम को टू से मल्टीप्लाई कर दोगे। क्लियर? तो ये टू किसको डिनोट कर रहा है, एन को, number of times interest is compounded per year. अब इफ इन केस मान लो हाफ ईयरली की जगह क्वार्टरली लिखा होता तो उस केस में इस टू की जगह हम लोग डिवाइड करते फोर से और इस टू की जगह मल्टीप्लाई करते फोर से। सिंपली इतना याद रखना कि साल में जितनी बार कंपाउंड कर रहे हैं उससे रेट ऑफ इंटरेस्ट को डिवाइड करते हैं और टाइम को मल्टीप्लाई करते हैं। क्लियर? तो अगर लिखा है कंपाउंडेड हाफ ईयरली या सेमी एनुअली तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, C I is equal to P one plus R by two divided by hundred to the power T multiply by two minus P. और अगर क्वेश्चन में लिखा है कंपाउंडेड क्वार्टरली तो उस केस में क्या करेंगे, C I is equal to P one plus R by four to the R by four divided by hundred to the power T multiply by four minus P. अगर इस तरीके से याद रखोगे ना फॉर्मूला तो बहुत ही ईजिली आप लोग को फॉर्मूला याद रहेगा कि नॉर्मल जो फॉर्मूला है वो तो एनुअली के लिए है। अगर क्वेश्चन में सेमी एनुअली, क्वार्टरली या हाफ ईयरली बोलता है तो आप रेट ऑफ इंटरेस्ट को उससे डिवाइड कर देना एंड टाइम को उससे मल्टीप्लाई कर देना। होपफुली पॉइंट सबको क्लियर होगा। अब इफ इन केस मान लो क्वेश्चन में कह रहा है कंपाउंडेड मंथली, तो एक साल में कितने मंथ होते हैं, ट्वेल्व मंथ्स। तो सिंपली फॉर्मूला क्या हो जाएगा, C I is equal to P one plus R divided by twelve divided by hundred to the power T multiply by twelve minus P. Clear? अब इस मंथली की जगह अगर मान लो डेली दिया होता तो इस ट्वेल्व की जगह क्या हो जाता, थ्री सिक्सटी फाइव, और इस ट्वेल्व की जगह हो जाता थ्री सिक्सटी फाइव। सिंपली यहाँ पे ना हम लोग को क्या करना है कि चाहे मंथली लिखा हो, क्वार्टरली लिखा हो, हाफ ईयरली लिखा हो, सबको ये देख लो कि ईयर में वो चीज़ कितनी बार आती है और उसी के हिसाब से एन कैलकुलेट कर लो और उस एन से आर को डिवाइड कर दो और टी को मल्टीप्लाई कर दो। होपफुली अब ये सारे फॉर्मूलाज आप लोग को क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट एक पॉइंट पूछता है कंपाउंडिंग कॉन्टिन्यूअसली, इस पे हमने क्वेश्चन भी कराया हुआ है कंपाउंडिंग कॉन्टिन्यूअसली। अब ये क्या है, सी CI इसमें कहते हैं, इसमें हम Compound Interest नहीं कहते, इसमें कहते हैं कॉन्टिन्यूअस Compound Interest. इसमें फॉर्मूला क्या है, P one plus R divided by N divided by hundred to the power T multiply by N minus one. अब आप कहोगे कि मैम फॉर्मूला तो सेम है, हाँ सेम है फॉर्मूला, बस क्वेश्चन में जिस तरीके से लिखा रहेगा उसी हिसाब से यहाँ पे एन की वैल्यू हम कैलकुलेट कर लेंगे। एंड लास्ट हमारे पास एक फॉर्मूला है इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट, क्योंकि देखोगे ना तो इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट पे भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है। इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट का फॉर्मूला है one plus I divided by N to the power N minus one. N तो सबको पता है क्या है, एन है नंबर ऑफ पीरियड्स, और आई हमने यहाँ क्या लिया है, नॉमिनल इंटरेस्ट रेट। आर भी ले सकते थे पर यहाँ हमने नॉमिनल इंटरेस्ट रेट को किससे डिनोट किया है, आई से। क्लियर? तो ऑलमोस्ट ये फॉर्मूला देखो सेम है, बस यहाँ पे हमने P that is principal amount को कहीं कंसिडर नहीं किया है। तो यहाँ हमने आपको जितने भी फॉर्मूलाज रेलेवेंट थे Compound Interest से रिलेटेड सब बता दिए हैं। और अब हम लोग इस पे कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। देखो हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन है कि the amount of rupees seventy five hundred at compound interest at four percent per annum for two years is. आप क्वेश्चन में क्या हमसे CI पूछा है? नहीं, क्वेश्चन में हमसे सिर्फ अमाउंट पूछा है। और अमाउंट का क्या फॉर्मूला है, principal one plus R divided by hundred to the power T. क्या हमारे पास क्वेश्चन में प्रिंसिपल अमाउंट दिया है? हाँ दिया है। रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है? हाँ दिया है। और टाइम भी दिया है। तो आपको सिर्फ फॉर्मूले पे वैल्यू पुट करना है, seventy five hundred one plus four divided by hundred to the power two. अब इसको सॉल्व करोगे तो वैल्यू आएगी eight one one two, that is correct answer होगा सी। अच्छा, अब इफ इन केस मान लो कैलकुलेटर ना मिले तो सिंपली कैसे सॉल्व करना, पहले इसको सॉल्व कर लेना। ये हो जाएगा one point zero four to the power two, और हम कह सकते हैं one point zero four multiply by one point zero four. इसकी जो वैल्यू आएगी फिर उसको सेवेंटी फाइव हंड्रेड में मल्टीप्लाई कर देना, तो हमारे पास करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next, if the simple interest on a sum of money at five percent per annum for three years is rupees twelve hundred, the compound interest on the same sum for the same period at the same rate is. अब देखो क्वेश्चन में हमारे पास simple interest दिया हुआ है ट्वेल्व हंड्रेड। क्या हमें simple interest का फॉर्मूला पता है? हाँ पता है। Principal multiply by rate multiply by time divided by hundred.
तो simple interest तो मेरे पास दिया है 1200, प्रिंसिपल अमाउंट नहीं दिया है, रेट दिया है 5% और टाइम दिया है 3। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके क्या हम प्रिंसिपल अमाउंट निकाल सकते हैं? निकाल सकते हैं। ये हो जाएगा 1200 multiply by 100 divided by 15 is equal to P, और जब हम फर्दर पी का कैलकुलेशन करेंगे तो वैल्यू आएगी 8000। क्लियर? अब क्वेश्चन में हमसे कह रहा है कि सेम सम पे, मतलब 8000 पे सेम पीरियड के लिए, दैट इज 3 इयर्स के लिए, सेम रेट पे, दैट इज 5% पे आपको compound interest का कैलकुलेशन करना है। तो compound interest क्या हो जाएगा? प्रिंसिपल हमने कैलकुलेट किया है 8000, 1 प्लस आर है 5% to the power 3 minus 8000। Again पहले इसको सॉल्व करना, फिर 8000 से मल्टीप्लाई करके माइनस कर देना। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो हम बता देते हैं, वैसे तो कैलकुलेटर पे ही सब करोगे, ये आएगा 1.157625। पहले इसको सॉल्व करना, फिर इसमें से 8000 माइनस करना, तो आंसर आएगा 1261। Next, the difference between the CI and SI on a sum of money for 2 years at 12.5% per annum is 150। मतलब CI minus SI कितना दिया हुआ है? 150 रुपीज़। अब देखो एग्जाम में अगर आप लोगों के पास टाइम हो तो सिंपली ऑप्शन से ही आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं कि एक ऑप्शन उठाया और कैलकुलेटर पे जल्दी से उसका C I S I calculate करके डिफरेंस देख लिया। पर अगर उतना टाइम नहीं मिले तो मान लेते हैं कि जो हमारा सम है, मतलब प्रिंसिपल अमाउंट है, वो 100 रुपीज़ है। अब अगर 100 रुपीज़ है तब तो SI निकालना ईजी है ना। 100 rupees, 100 multiply by rate multiply by time divided by 100, तो इससे मेरा simple interest आएगा 25 रुपीज़। वैसे ही अगर हम CI कैलकुलेट कर लें, हमें फॉर्मूला तो पता ही है, तो CI कैलकुलेट करने पे वैल्यू आएगी रुपीज़ 26.5625। अब SI मेरा कितना आया था? रुपीज़ 25। तो अगर हम सम ले रहे हैं 100 रुपये तो हमारा डिफरेंस आ रहा है 1.5625 का। क्लियर? अब ओरिजिनल डिफरेंस कितना है? ओरिजिनल डिफरेंस था मेरा रुपीज़ 150 का, जो कि क्वेश्चन में मेंशन भी किया हुआ है। तो सिंपल है, अगर हमें ओरिजिनल प्रिंसिपल अमाउंट निकालना है तो बहुत ही ईजिली हम लोग ओरिजिनल प्रिंसिपल अमाउंट निकाल लेंगे। कैसे? अगर 1.5625 का डिफरेंस आ रहा है 100 रुपये के सम पे, तो 150 का डिफरेंस कितने सम पे आएगा? 150 multiply by 100 divided by 1.5625, और इसका जब फर्दर कैलकुलेशन करोगे तो आएगा 9600। दैट इज करेक्ट आंसर होगा डी। अब कुछ स्टूडेंट हैं जिनको ये 33 क्वेश्चन नंबर नहीं समझ आया होगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड ही चीज़ें समझ आती हैं। तो देखो हम इस क्वेश्चन को फॉर्मूला बेस्ड भी करा देते हैं कि हमने बोला कि अगर C I minus S I किसके बराबर है, 150 रुपीज़ के बराबर है, और अगर हम यहाँ पे फॉर्मूला पुट कर दें तो P one plus R divided by hundred to the power T minus P और SI का फॉर्मूला था P into R into T divided by hundred is equal to one fifty. Clear? अब जिसकी जिसकी वैल्यू दी हुई है उसकी वैल्यू हम पुट कर देते हैं। प्रिंसिपल की वैल्यू तो नो डाउट नहीं दी है, बट देखो यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे प्रिंसिपल कॉमन है, तो अगर हम P कॉमन ले लें तो वैल्यू बचेगी one plus R divided by hundred to the power T minus one minus R T divided by hundred bracket close is equal to one fifty. जहाँ देखो मेरे पास आर की वैल्यू गिवन है और टी की वैल्यू गिवन है, तो क्या हम पुट कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं। P, क्योंकि देखो आर दिया है 12.5% और टाइम दिया है 2, तो ये हो जाएगा one plus R to the power two minus one minus R multiply by two divided by hundred is equal to one fifty. और हम कह सकते हैं P, इसकी वैल्यू आएगी one point two six five six two five minus one minus इसको सॉल्व करने पे वैल्यू आएगा point two five is equal to one fifty. Now इसको पूरा सॉल्व करने पे वैल्यू आएगी point zero one five six two five is equal to one fifty. अब क्या प्रिंसिपल अमाउंट हम लोग नहीं निकाल सकते? बहुत ही ईजिली निकाल सकते हैं। Principal is equal to one fifty divided by point zero one five six two five और फर्दर इसको सॉल्व करके वैल्यू आएगी नाइन्टी सिक्स हंड्रेड। क्लियर? तो किसी भी मेथड से करो आंसर तो आएगा नाइन्टी सिक्स हंड्रेड, बट कई बार क्या होता है कि डायरेक्ट मेथड आप लोगों को समझ में आ जाता है और कई बार सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड ही समझ आता है। तो हमने सेम पैटर्न पे क्वेश्चन दोनों मेथड से करा दिया। अब जो मेथड आपको इजी लगे वो आप ऑप्ट कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 34 देखो बिल्कुल सेम पैटर्न पे है, कह रहा है कि जो डिफरेंस है Compound Interest का और Simple Interest का वो कितना है 25। बट क्वेश्चन में एक चीज़ देखो, कह रहा है कि Compound Interest कंपाउंडेड हुआ है हाफ ईयरली और Simple Interest के लिए कह रहा है 1 ईयर। यहाँ पे सिर्फ फॉर्मूले का एप्लीकेशन है, हम यहाँ पे ये फॉर्मूले बेस्ड पे इस क्वेश्चन को सॉल्व करवा रहे हैं। देखो CI का फॉर्मूला हम लोगों को पता है, अभी हमने बताया। यहाँ पे क्या है, कंपाउंडेड हाफ ईयरली है, तो ये हो जाएगा प्रिंसिपल अमाउंट 1 प्लस रेट तो सेम है 10%, तो 10 divided by 2 divided by hundred to the power T के बारे में कुछ नहीं लिखा है, बस कह रहा है कंपाउंडेड हाफ ईयरली है, मतलब साल में दो बार ये कंपाउंड हो रहा है। तो हमने बताया था कि रेट को डिवाइड कर देना और टाइम को मल्टीप्लाई कर देना, माइनस वन माइनस SI क्या हो जाएगा, principal multiply by rate multiply by, ये कह रहा है कि एक साल के लिए इसको इन्वेस्ट किया गया था, divided by hundred is equal to twenty five. हमने यहाँ पे देखो पूरा फॉर्मूला सेट कर लिया, इसमें भी आप लोग पी कॉमन ले लेना और फिर इसको सॉल्व करना है, तो इसका आंसर आएगा C ten thousand. Question number thirty five बिल्कुल सेम पैटर्न पे क्वेश्चन है जैसे 33 कराया, ये सेल्फ प्रैक्टिस के लिए रखो, इसका आंसर आएगा डी ट्वेंटी थाउजेंड।
अगर मान लो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा तो बताना, हम इसका सोल्यूशन अपलोड कर देंगे। Question number 36, a man borrowed rupees 800 at 10% per annum simple interest. ये 800 क्या हो गया? प्रिंसिपल अमाउंट। 10% क्या हो गया? Rate of interest. And immediately lend the whole sum at 10% per annum compound interest. अच्छा, आपने क्या किया कि 800 रुपये किसी से उधार लिए और आपने कहा कि हम 10% simple interest पे हर साल आपको पेमेंट करेंगे, और वही अमाउंट आपने किसी से लोन लेके किसी और को लोन दे दिया, उनसे भी आपने सेम टर्म रखा कि ठीक है आप हमें 10% उस पर इंटरेस्ट देना, पर ये 10% आपने उनसे कैसे लिया? Compound interest के फॉर्म में। तो क्वेश्चन में कह रहा है what does he gain at the end of 2 years. No doubt आपको फ़ायदा तो होगा तभी आप ये प्रोसेस कर रहे हो, नहीं तो कोई मतलब नहीं बनता इस प्रोसेस का कि आपने मार्केट से आठ, आठ सौ रुपये लोन लिए और उसको आगे किसी और को उधार दे दिया। बस देखो डिफरेंस क्या है कि आपने simple interest पे पेमेंट करनी है और आपको पेमेंट जो मिलेगी वो Compound Interest पे मिलेगी। तो सिंपल है फॉर्मूला, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। पहले हम CI निकाल लें, फिर SI निकाल लें, फिर दोनों को कंपेयर करके देख लेते हैं। हमने जो लेंट किया है वो किस पे किया है? CI पे। और CI का फॉर्मूला क्या है? Amount minus principal. अमाउंट क्या निकाल सकते हैं? हाँ, principal 1 plus rate divided by 100 to the power 2, क्योंकि टाइम दिया है 2 ईयर्स का, माइनस प्रिंसिपल अमाउंट है 800। अगेन इसको सॉल्व कर लेना, 800 से मल्टीप्लाई करना, माइनस करना 800, तो CI की वैल्यू आएगी 168। Now SI is equal to principal multiply by rate multiply by time divided by 100, और इसका आंसर आएगा 160। मतलब आपको पेमेंट कितना करने, करना है 160 का, और आपको मिलेगा कितना 168। इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितने का है? 8 रुपीज़ का, और आपका फ़ायदा भी कितने का होगा? 8 रुपीज़ का। तो करेक्ट आंसर होगा B. Next, next on what sum of money will the simple interest for 3 years at 8% per annum be half of the compound interest on rupees eight on rupees 400 for 2 years at 10% per annum. अब देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि of on what sum of money, मतलब प्रिंसिपल अमाउंट कितना होगा कि उस पर अगर हम simple interest का कैलकुलेशन करें 3 साल के लिए एट द रेट 8% पर एनम, तो वो हाफ होगा किसके? Compound Interest के। और Compound Interest आप किस पे कैलकुलेट कर रहे हो? यहाँ आपके पास प्रिंसिपल अमाउंट भी दिया हुआ है, टाइम भी दिया हुआ है एंड रेट भी दिया हुआ है। तो सबसे पहला स्टेप क्या होगा? Compound Interest निकाल लें, फिर Compound Interest जो आएगा उसका आधा कर दें तो वो simple interest हो जाएगा। अब simple interest आ गया तो क्या प्रिंसिपल निकाल सकते हैं? हाँ निकाल सकते हैं। क्वेश्चन में हमसे क्या कह रहा है? On what sum of money, मतलब प्रिंसिपल अमाउंट ही तो निकालने बोल रहा है।
क्लियर? तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे CI, और सिंपल है, सेम फॉर्मूला होगा, फॉर्मूले में कोई डिफरेंस नहीं है। 400 1 प्लस आर, ये है 10% divided by 100 to the power 2 minus 400। इसको सॉल्व करेंगे तो पहले इसको सॉल्व करके 400 से मल्टीप्लाई करना, फिर माइनस करना 400, तो आंसर आएगा 84। अब Compound Interest कितना आ गया 84, और जैसा कि क्वेश्चन में बोला है Simple Interest कितना होगा 84 का आधा। लिखा है ना कि Simple Interest कितना है, be half of the compound interest. ये तो यहाँ Simple Interest आ जाएगा 42। अब क्योंकि मेरे पास Simple Interest आ गया 42, प्रिंसिपल अमाउंट हमें नहीं पता, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया 8% और टाइम दिया 3, तो हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके प्रिंसिपल अमाउंट फाइंड आउट कर लेंगे, जो कि आएगी 4200 divided by 8 multiply by 3, और इसको फर्दर सॉल्व करके वैल्यू आएगी 175। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, C. Next question number 38 देखो, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। कह रहा है कि if the compound interest on a certain sum at sixteen two by three percent for three years is 1270, the simple interest on the same sum, same rate and the same period is. अब क्वेश्चन में हमारे पास CI की इन्फॉर्मेशन दी है और SI निकालने बोला है। जस्ट इसका रिवर्स हमने ऊपर कराया था कि जहाँ SI की इन्फॉर्मेशन दी थी CI निकालने बोला था। इस रेट को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, आर दिया हुआ है सिक्सटीन टू बाई थ्री परसेंट, तो इसको कैसे लिखते हैं देखो, सिक्सटीन मल्टीप्लाई बाई थ्री, मतलब इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, प्लस टू, इसमें प्लस टू करेंगे डिवाइडेड बाई जो डिनोमिनेटर में वो एज इट इज़ रहेगा, तो ये हो जाएगा fifty by three percent. Hopefully अब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, फ्रैक्शन में दिया था। मेरे पास CI क्या आ जाएगा, principal 1 plus 50 divided by 3 multiply by 100 जो यहाँ रहता है, टू द पावर 3 क्योंकि 3 साल के लिए माइनस पी। अब देखो हमारे पास क्वेश्चन में Compound Interest दिया है 12770, तो ये हो जाएगा 1270 is equal to principal three to ज़ा सिक्स, तो यहाँ पे अगर हम एलसीएम ले लें 6 का, तो six plus one seven by six का होल क्यूब माइनस पी। अब होल क्यूब ओपन कर देंगे तो वैल्यू आएगी 1270 is equal to P multiply by three forty three, seven multiply by seven multiply by seven divided by two hundred sixteen minus P. अब यहाँ क्या करो, 216 को एलसीएम ले लो, तो 1270 is equal to three forty three P minus two hundred sixteen P divided by two hundred sixteen. और हम लिख सकते हैं 1270 multiply by two hundred sixteen is equal to one twenty seven P.
And last step will be P is equal to one twenty seven, one two seven zero multiply by two hundred sixteen divided by one twenty seven. तो P की जो फाइनल वैल्यू आएगी वो आएगी 2160। क्या हमें क्वेश्चन में सम निकालना था? नहीं। क्वेश्चन में हमसे कह रहा है कि हमें Simple Interest निकालना है सेम सम पे, सेम रेट पे और सेम पीरियड पे, तब तो आ ही जाएगा। मेरे पास सम आया 2160, रेट मेरे पास दिया हुआ है फिफ्टी बाई थ्री और ईयर दिया है 3। सिंपली अब अगर हम लोग इसे Simple Interest निकालें तो आंसर आएगा 1080, that is correct answer होगा C. Next, the compound interest on a sum at 5% per annum for 2 years is 328. The simple interest for that sum at the same rate and the same period will be, same pattern पे क्वेश्चन सॉल्व होगा। आप लोग जब SI निकालोगे तो उसकी वैल्यू आएगी 320 एंड प्रिंसिपल अमाउंट हम बता दें, प्रिंसिपल अमाउंट आएगी 3200। करेक्ट आंसर होगा ए, ये सेल्फ प्रैक्टिस के लिए रखना। Next, the compound interest on rupees 5600 for 1.5 years at 10% per annum compounded annually is, यहाँ पे भी देखो सिंपली हम लोग क्या करेंगे, CI का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे और CI का जो फॉर्मूला है वो है अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। तो पहले अमाउंट निकाल लो, अमाउंट कितना हो जाएगा, प्रिंसिपल दिया है 5600, रेट दिया हुआ है 10%, यहाँ तक तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, और टाइम कितना दिया है 1.5 ईयर, जिसको हम और कैसे लिख सकते हैं, जिसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पावर में कितना हो जाएगा 1 1 by two, that is 1.5। अब इसका देखो फर्दर एक्सपेंशन जो होगा अमाउंट का वो कैसे होगा, 5600 1 plus 10 divided by hundred to the power 1, मतलब एक बार इस 1.5 ईयर में से 1 अलग ले लो और 0.5 के लिए 1 plus 10 multiply by one by two divided by hundred, और यहाँ पावर में कुछ नहीं होगा। क्यों नहीं होगा वो देख लो। अब फर्दर इसको एक्सपैंड करेंगे तो हमारे पास अमाउंट कितना आ जाएगा बेटा, 5600 1 plus 10 divided by hundred to the power 1। क्यों? क्योंकि देखो 1 1 बाई टू दिया था तो एक साल के लिए अलग हम लोग कंपाउंडिंग कर रहे हैं, और जो हाफ ईयर है तो हाफ ईयर मतलब क्या हो गया, कंपाउंडेड हाफ ईयरली, तो ये हो जाएगा 1 plus 10 divided by two divided by hundred और पावर में कितना होगा 1 by two multiply by two. क्यों ये वाला पॉइंट जिसको नहीं समझ में आया वो समझो प्लीज़। हम कह रहे हैं कि मेरे पास 1 1 बाई टू मतलब इतने, दैट इज़ 1.5 ईयर्स का कैलकुलेशन करना था, तो एक साल का कैलकुलेशन आप अलग कर लो और आधे ईयर का कैलकुलेशन आप अलग कर लो जो कि कंपाउंडेड हाफ ईयरली है।
तो जब आप आधे ईयर का कैलकुलेशन करोगे तो हमने बताया ना कि रेट को डिवाइड करेंगे टू से और टाइम को मल्टीप्लाई करेंगे टू से। तो रेट को हमने टू से मल्टीप्लाई किया और टाइम जो कि वन बाई टू है उसको मल्टीप्लाई कर दिया टू से, टू टू कट जाएगा। अब क्या करेंगे कि पहले इसको सॉल्व कर लो, fifty six hundred multiply by eleven divided by ten multiply by twenty one divided by twenty, ये आएगा सिक्स फोर सिक्स एट। ये तो अमाउंट आया। अब हमें CI निकालना है तो हो जाएगा six four six eight minus fifty six hundred, तो वैल्यू आएगी एट सिक्सटी एट जो कि ऑप्शन सी में दिया है। करेक्ट आंसर होगा सी।